चलिए एक पजल देखते हैं। आप लोग जब भी इस सेशन को देखते हैं, इस video को वॉच करते हैं, तो रूल ये है कि पहले आप इसको पॉज करके पहले ये पूरी पढ़िए पजल, फिर पैसेज को पूरा ध्यान से पढ़िए, उसके बाद एक रफ डायग्राम बनाइए जो भी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, और फिर उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करिए। अगर आपसे क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है ठीक है, नहीं हो रहा है तो फिर आप सॉल्यूशन देखिए। जैसे अगर इस क्वेश्चन में देखें तो बोला है seven boys A D Y U P Q and J live in a three different building. तीन अलग अलग तरह की building में रह रहे हैं, जैसे Ashiana, Top View and Ritz. Each of them flying kites of different colours. सभी पतंग उड़ा रहे हैं, red, green, blue, white, black, yellow and pink, not necessary in that order. The more than three, और लिखा हुआ है नॉट मोर देन थ्री और less than two stay in any the building. मतलब एक building में दो से ज्यादा नहीं, सॉरी दो से कम नहीं और तीन से ज्यादा लोग नहीं रह सकते। अब इस क्वेश्चन का अगर हम कंसेप्ट समझें तो हमारे पास तीन तरह की buildings हैं। कौन-कौन से तीन तरह की buildings हैं? देखिए तीनों building के नाम दे देते हैं हम, और अकॉर्डिंग टू इसी को हम बोलते हैं रफ डायग्राम। अगर आपका ये क्लियर है कंसेप्ट तो आपसे क्वेश्चन हो जाएगा, है ना। ये आपने नाम दिया और अब जिसका जो बोला वो देखते हैं। Q is flying pink kite and live in the same building as only J, ठीक है। Q is लिखा है, Q is flying, देखो है ना, Q is flying pink kite and live in the same building as only J. Q उसी building में रह रहा है। पहले तो Q pink colour की काइट उड़ाता है और वो J के साथ रह रहा है, और लिखा हुआ Q is flying pink kite and live in same building as only J, यानी Q और J की building एक ही है। कौन सी अभी थोड़ी देर में सोचते हैं। That is Ashiana, वो भी दिया हुआ, तो प्रॉब्लम खत्म। Q pink colour की काइट उड़ा रहा है और इसके साथ J only रह रहा है, यानी हमें Ashiana के लोग मिल गए, ठीक है। Y is flying black kite and does not live. Y जो है black कलर की काइट को उड़ा रहा है, देखो लिखा हुआ Y is flying black kite and does not live in Ridge, यानी Y यहीं रहेगा क्योंकि यहाँ के पूरे हो गए, तो Y के लिए दिया है black कलर, ठीक है। U does not live in the same building as A और P, U उस building में नहीं रहेगा जहां पर A और P रह रहे हैं, and flying is yellow colour kite, ठीक है। D live in, अब D किस में हो रहा है, D तो यहाँ रह रहा है, ठीक है, D is live in, ठीक है, is only one more person and who is flying green kite. अब इसके साथ U रह सकता है, है ना, क्योंकि लिखा है U does not live in the same building as A और P, ठीक है, A और P यहां होंगे मतलब।
A और P यहाँ हो गए, तो Q U यहाँ हो गया। बस आप दो तीन बार स्टेटमेंट पढ़ेंगे क्वेश्चन हो जाएगा। D लिव इन, ठीक है, with only one more person and flying is green kite. U कौन से कलर की काइट उड़ा रहा है? देखिए D is live in with only one more person and flying green colour, ये green कलर की काइट उड़ा रहा है। None of none in the Top-view building fly white kite, white इसमें नहीं है, किसमें? Top-view में। None is the Top-view building fly in white kite, तो इसका मतलब white यहां ले लेते हैं, ठीक है। P does not fly blue kite, तो P blue नहीं कर रहा है तो इसका मतलब A blue होगा। अब देखिए यहां पर U is does not lie in the same building as A and P and flying is yellow. U का कलर हमें पता था yellow, में लिखना भूल गया था। अब बचा एक कलर P का जो हम दे सकते हैं। कौन कौन से कलर हैं देखिए, pink हो गया, white हो गया, black हो गया, है ना, blue भी हो गया। सॉरी ये A का कलर कौन सा दिया था, A and P flying ये, ठीक है। P डज नॉट, हाँ blue नहीं है तो ये blue हो गया ना। अब एक कलर बचा हुआ वो देख लीजिए, green हो गया, blue हो गया, white हो गया, black हो गया, yellow हो गया, pink हो गया, red नहीं हुआ था, ये red भी हो गया हमारा। अब आप जब ये रफ डायग्राम बना लेते हैं फिर आप क्वेश्चन करते हैं, चार पांच क्वेश्चन एक साथ लिंक होते हैं, बहुत ही इजीली कर पाते हैं। अब हम वन बाय वन क्वेश्चन को समझेंगे और आप इसके आंसर दे सकते हैं। सबसे पहले पूछा है कि who live in Ridge building, ठीक है, तो D एंड U, D और U. Who is flying blue kite, blue kite कौन फ्लाई कर रहा है? A कर रहा है। Who fly is red kite, red kite कौन कर रहा है? P. Who stay in Top-view building, Top-view building में है Y A and P, Y A and P, Y और A एंड P नहीं है तो नन ऑफ दीज भी होगा। What colour kite is J flying, J कौन से कलर की काइट फ्लाई कर रहा है? White. यानी अगर आपने इसको अच्छे से पढ़ लिया और फिर क्वेश्चन किए तो आपसे कभी कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा।